हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का। आज हम बनाने जा रहे हैं राखी स्पेशल काजू कतली। इसके लिए ये मैंने दो कटोरी काजू लिए हैं, ये मैंने टुकड़ा काजू लिया है और इसको इस तरह मिक्सर में हम दो बारी करके पीस लेंगे। इसको पीसना हमने ऐसे है, थोड़ी देर मिक्सी चलानी है, फिर बंद कर देनी है, फिर चलानी है, फिर बंद कर देनी है। लगातार इसको नहीं चलाना, नहीं तो काजू तेल छोड़ जाएँगे। धीरे धीरे करके हमने इसे पीस लिया। ये देखिए इस तरह हमारा ये पाउडर बन गया है काजू का। इसमें तेल नहीं है, अगर आप लगातार मिक्सी चलाएँगे तो काजू तेल छोड़ जाएँगे। और इसको मैंने छान लिया है। आप बिना छाने भी इसकी काजू कतली बना सकते हैं। ये थोड़ी फाइन बनेगी काजू कतली, तो इसलिए मैंने इसे छान लिया है। अब हम एक पैन लेंगे और उसमें डाल देंगे आधा बाउल चीनी और एक बाउल पानी। ये वही बाउल लेना है जिससे हमने काजू नापे हैं। सेम नाप से ही हमें ये बनाना है, इसलिए सेम बाउल का यूज़ करें। ये इसकी अब हम चाशनी बनाएँगे। ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं बनाएँगे, बस हल्की सी ये चिपचिपी हो जाए। और इसमें डाल देंगे हम अपना काजू का पाउडर और इसको लगातार इस तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये तले में चिपक ना जाए। इस तरह काजू का पेस्ट हिलाते रहेंगे और ये थोड़ी देर में थिक होना शुरू हो जाएगा। ये देखिए पहले से थोड़ा थिक हो गया है ये, और ये इस तरह से हो जाएगा जैसे हम रोटी बनाने का डो तैयार करते हैं। ये देखिए एकदम से मुलायम है बिल्कुल, और इसमें शाइन भी दिखाई दे रही है। बस इसको 10 मिनट तक इस तरह हम इसे फ्राई करेंगे। ये देखिए अब ये हमारा ये तैयार हो गया है बिल्कुल। अब ये नीचे से बिल्कुल छूट गया है, ये तला छोड़ देगा ये सारा पेस्ट हमारा। बस ये ध्यान रखना है कि ये चिपके ना नीचे तले से, इसलिए इसको लगातार चलाते रहें। ये देखिए अब ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। इस तरह लगातार हिलाएं इसे। बस अब ये हमारा पेस्ट बिल्कुल तैयार है काजू कतली का। अब इसमें हम एक चम्मच देसी घी डाल देंगे, इससे टेस्ट अच्छा आ जाएगा। अब आप इसको चेक करने के लिए इस तरह हाथ से गोली बना के देख लें। अगर ये हाथ में चिपक रहा है तो इसे थोड़ा और फ्राई करें, अगर नहीं चिपक रहा तो ये आपका एकदम तैयार है। और इसमें मैंने डाल दी है वन फोर्थ चम्मच इलायची पाउडर। आप इसमें गुलाब जल भी डाल सकते हैं। अब हमने एक बटर पेपर लिया है और उसके ऊपर इसको ठंडा होने के लिए रख दिया। और इस तरह मैं इसे, ये गर्म है तो इससे इसको बटर पेपर से ही ऐसे प्रेस कर लेंगे। बिल्कुल आटे की तरह गूंद गया है ये। और अब दूसरा बटर पेपर रख के बेलन की सहायता से हम इसे फैला लेंगे।
ये देखिए, अब ये थोड़ा हम इसको बेलन से इकसार कर लेंगे ताकि चारों तरफ से एक जैसा हो, कहीं से मोटा और पतला ना हो। ये मैंने स्केल से चौरस कर लिया है इसके कॉर्नर्स को और फिर प्रेस कर दिया है। अब इस पर लगा देंगे हम चांदी का वर्क। आप चाहें तो लगाएं, ना मन करे तो ना लगाएं। ये देखिए, मैंने ये थोड़ा सा ही लगाया है चांदी का वर्क। अब मैंने स्केल की सहायता से इसके एक्स्ट्रा कोना अगर दिखाई दे रहा है तो उसे हम काट देंगे इस तरह। और इस तरह मैं स्केल की हेल्प से ही इसके पीसेस करूंगी ताकि मेरे सारे पीसेस बराबर बराबर आएं। यानी कई बार हाँ छोटा बड़ा हो जाता है तो इसलिए मैंने स्केल से पहले सीधी लाइन लगाई है और फिर ये तिरछी लाइन लगा दी है और इसको मैंने ऐसे कट लगा दिया है ताकि हमारे बराबर पीसेस हो जाएं। ये देखिए, अब हमारे ये काजू कतली के एक जैसे पीसेस बनेंगे। ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखो कितनी प्यारी काजू कतली का पीस बना है। इसी तरह हम सारे पीसेस को निकाल लेंगे। ये देखिए, ये खाने में बहुत टेस्टी लगे क्योंकि खुद बनाई है तो एकदम प्योर होगी ये काजू की। और मैं दोबारा मिलूंगी आपसे नई रेसिपी के साथ। बाय।